anita ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे गर्मा गर्म कढ़ी पकोड़ा chawal ke sath। चाहे आप इसको chawal ke sath भी खा सकते हो, रोटी के साथ भी खा सकते हो, जैसे आपका मन करे आप इसको खा सकते हो। तो बनाएंगे हम गर्मा गर्म कढ़ी Punjabi स्टाइल में पकौड़ों के साथ। पकौड़े बनाऊंगी मैं प्याज के, प्याज हरी मिर्च बेसन डाल के। तो करते हैं शुरू। सबसे पहले हम लेंगे बेसन। बेसन यहाँ पे मैंने तकरीबन 250 ग्राम लिया है, एक कटोरी 250 ग्राम बेसन मैं बनाती हूँ। ये गड़बी है मेरे पास, इसमें डाल के बेसन को डाल लूँगी मैं। और इसमें अब थोड़ा थोड़ा करके पानी भी डालूंगी। पहले बेसन डाल लिया है, अब इसमें पानी मिलाऊंगी। पानी मिलाते हुए इसको ना मैं जैसे हम दही रिड़कते हैं ना वैसे ही रिड़क लेती हूँ, ताकि जो बारीक बारीक से दाने होते हैं ना वो ना रह जाएं। तो बच्चे खाते नहीं हैं, मुंह में आते हैं। तो बेसन को अच्छी तरह से घोल के थोड़ा पानी मिलाऊंगी, पहले इसको घोल लूँगी, उसके बाद फिर पानी मिलाऊंगी, ऐड करूँगी। थोड़ा थोड़ा करके इसको, इसके बबल्स जो होते हैं ना वो निकाल लेते हैं, निकल जाते हैं इससे। इसके साथ हम रिड़क लेंगे इसको अच्छी तरह से। अब धीरे धीरे पानी ऐड करती रहूँगी और ये प्रोसेस हमने धीरे धीरे आराम से करना है, नहीं तो बेसन की ना थोड़ी छोटी छोटी गांठें सी बन जाती हैं। जब कढ़ी बनाते हैं ना फिर उसमें गांठें सी रह जाती है, हम कहते हैं पता नहीं गांठें क्यों आ रही है। तो इस तरीके से बनाओगे कोई गांठ नहीं रहेगी कढ़ी में, बहुत ही अच्छी बनती है। स्टाइल से आप बना के देखो एक बारी, बहुत ही अच्छी बनती है। इसी तरह से बेसन मैंने ले लिया था ये 250 ग्राम। तो अब मैं लूँगी दही। दही मैं लेती हूँ आधा किलो, ये घर का जमाया हुआ दही है, शुद्ध दही है हमारा। तो इस दही को भी जैसे एक वो मेरी कटोरी एक कटोरी से कम था बेसन, तो ये मेरा 2 कटोरी से थोड़ा सा कम है, 1.5 कटोरी के आसपास दही है, मतलब आधा किलो दही है ये। गाढ़ा गाढ़ा दही है ये, विदाउट मतलब मलाई नहीं उतारी इसमें, मलाई के साथ ही ऐसे मैंने दूध को उबाला और फिर दही लगा दिया था एक रात पहले ना। तो ये खट्टा भी हो गया है थोड़ा सा। तो खट्टा खट्टा दही अगर डालेंगे कढ़ी में तो कढ़ी भी अच्छी बनेगी, खट्टी खट्टी सी आएगी दही। Punjabi स्टाइल में तो कढ़ी हमारी जो है खट्टी खट्टी अच्छी लगती है। तो ऐसी ही दही को भी ऐसे ही रिड़कूंगी मैं थोड़ा थोड़ा पानी मिला के, ताकि इसकी गांठें से न रहे रह जाए, क्योंकि बच्चे पसंद नहीं करते। अगर कढ़ी में थोड़ी थोड़ी गांठें आए ना तो फिर बच्चे खाते नहीं हैं। तो इसलिए मैं अच्छी तरह से इसको रिड़क लेती हूँ। पहले दही को रिड़केंगे हम अच्छी तरह से। अब ये बिल्कुल ही सॉफ्ट हो गया है। अब इसको हम तड़का लगाएंगे। ये कुकर ले लिया मैंने, कुकर में मैं तकरीबन एक कड़छी और थोड़ी सी और 1.5 कड़छी मैंने ऑयल डाला है, सरसों का तेल, और थोड़ी सी डालूंगी मैं हींग।
ज़ीरा ज़ीरा डाल दूँगी। और थोड़ी सी मेथी दाना भी डाल सकते हैं आप। और इसको जब ये भून जाएगा, फिर उसके बाद मैं डालूँगी इसमें जो हमने पेस्ट तैयार किया था दही और बेसन का, वो इसमें डाल देंगे। उससे पहले मैं मसाले डालूँगी, लाल मिर्ची डाल दी मैंने, हल्दी, थोड़ा सा नमक, गरम मसाला भी डालती हूँ। ये घर पे ही बनाया हुआ है मेरा, बड़ी इलायची डाल के ना, लौंग इलायचियाँ और साथ में काली मिर्च। इसकी रेसिपी भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो अब हम बेसन जो हमने घोला था वो डाल देते हैं इसमें। उसके बाद मैं दही डाल दूँगी। और इसके बाद हमने नेक्स्ट क्या करना है, ये ध्यान देने वाली बात है, ये दोनों तो हो गया। अब इसमें हमने पानी ऐड करना है और तो पानी तकरीबन मैं तीन चार गिलास इसमें और ऐड कर दूँगी, क्योंकि दही और बेसन ये गाढ़ा हो जाता है ना, तो पानी और ऐड करना पड़ेगा इसमें। तकरीबन तीन चार गिलास ऐड कर रही हूँ, एक एक करके डाल देंगे हम। उसके बाद भी अगर पानी कम ज़्यादा रह जाता है, अगर ज़्यादा पानी और डालना पड़े तो गर्म करके आप पानी डालिए। अगर पानी बाई चांस ज़्यादा हो जाए तो फिर आप बाद में थोड़ा सा बेसन और घोल के इसमें डाल सकते हैं। ये अब मैंने किया नमक ऐड, इसमें दो चम्मच डाल दिए हैं। उसके बाद नमक अगर कम लगे तो थोड़ा सा आप एक्स्ट्रा और भी डाल सकते हैं, ये स्वाद अनुसार आप कर सकते हो।
जब तक कढ़ी में उबाल नहीं आता तब तक हम इसको तेज़ आंच पे पकाएंगे। जैसे ये उबलने लगेगी, ये दस मिनट का प्रोसेस होता है, उसके बाद हम गैस को सिम कर देंगे थोड़ा सा। अब उबाल आ रहा है देखिए, इसके बाद हम गैस को थोड़ा सिम कर देंगे, नहीं तो अगर ज़्यादा तेज़ आंच पे रखेंगे तो जलने का भी डर होता है और निकलने का भी। गैस हम थोड़ा सिम कर देंगे इसको। सिम पे है तकरीबन पौना घंटा हमारी रिझेगी, ऐसे ही कड़ेगी कढ़ी ना। तो ये एक साइड पे हमारी कटती रहेगी, तब तक हम अपना पकौड़ों के लिए सामान तैयार कर लेंगे। पकौड़ों के लिए हमें चाहिए प्याज, हरी मिर्च और बेसन। तो उसके लिए सबसे पहले प्याज को हम धो के बारीक बारीक काट लेंगे। लंबा लंबा काटना है ये हमने, सीधा सीधा लंबा लंबा ऐसे। प्लेट्स पे भी जिनके पास चॉपिंग बोर्ड नहीं है वो प्लेट्स पे भी ऐसे रख के सीधा सीधा इसको काट सकता है। प्याज कट कर लेंगे हम। उसके बाद हम मिर्ची भी धो के रखी है मैंने, मिर्ची को भी ऐसे ही छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे, चार चार पाँच पाँच इकट्ठी लेके, जिससे भी हमारा इजी हो जाता है काम, थोड़ा सा जल्दी से निपट जाता है। फिर इस कटे हुए प्याज हरी मिर्च को हम एक बोल में डाल के उसमें हम बेसन डालेंगे और मसाले अपने ऐड कर लेंगे। सबसे पहले मैं डालती हूँ बेसन। बेसन की हम चार पांच कड़छियाँ डाल लेते हैं इसमें।
उसमें डालेंगे हम थोड़ा सा नमक टेस्ट के मुताबिक। या मैंने आधा चम्मच नमक लिया है, आधा चम्मच गरम मसाला डाला है और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च। मिर्च आप टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हो। और थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी ऐड करेंगे। एकदम से पानी नहीं डालना, ज़्यादा हो जाएगा फिर तो वो घी में जाके, ऑयल में जाके फट भी सकते हैं पकौड़े। तो हमने थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालना है। या मैंने थोड़ा सा इसमें ज़ीरा पाउडर डाला है, भुना हुआ ज़ीरा। तो हल्का सा पानी और डाल के हम इसको बस मैश करके इसको थोड़ी देर हम ढक के रख देंगे ऐसे पकौड़ों को ना पंद्रह बीस मिनट तक। तब तक हमारा ये बेसन जो है सेट हो जाएगा। तब तक हम पैन में ऑयल रख देते हैं गर्म करने के लिए। जब तक हमारा पैन में ऑयल गर्म होएगा तब उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमने ये रखा हुआ था ना उसको बैटर को हम अच्छी तरह से मैश करेंगे। इसको अच्छी तरह से घोट लेना है। चम्मच के साथ भी कर सकते हो आप या फिर हाथ के साथ भी, जिससे कि यह फ्लफ़ी फ्लफ़ी ना हो जाए। तब तक इसको पाँच दस मिनट ऐसे मसलते रहें, अच्छी तरह से फेंटते रहें, जिससे अच्छी तरह से फ्लफ़ी फ्लफ़ी जा हो जाए। इसी से हमारे पकौड़े जो हैं सॉफ्ट बनेंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और यह रेसिपी आप घर पे मेरे स्टाइल से बना के ज़रूर देखिए, आपको यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो ऑयल जो है हमारा गर्म हो चुका है। ज़्यादा गर्म नहीं करना, ये मीडियम तक रखना है। अगर ज़्यादा करेंगे तो पकौड़े एकदम से जल भी सकते हैं। तो हम एक एक करके इसमें पकौड़े डालते जाएंगे। यह पकौड़े तकरीबन हमारे दो शिफ्ट में डल जाएंगे। पहली शिफ्ट वाले पकौड़े हमने डाल दिए हैं। अब जैसे ये हमने फर्स्ट में जो डाला था पकौड़ा वो तकरीबन हमारा सिक चुका है। तो हम एक एक करके इनका इनको पलटते रहेंगे। इकट्ठे सारे इकट्ठे नहीं पलटने, एक एक करके पलटेंगे इसको, जो जो सिक गया हमारा। और साइड से हमें पता चल जाता है कि ये ना रेड रेड सा हो गया, तो उसी को हम पलट देंगे। एक एक करके हमारा पलटा जाएगा पकौड़ा। बस ये बातें आपने कुछ ध्यान में रखनी है, एकदम से सारे पकौड़े नहीं पलटने।
एक साइड पे हम पकौड़े बना रहे हैं और दूसरी साइड पे हमारी कढ़ी बन रही होएगी। कढ़ी भी हमने तकरीबन पौना घंटा, एक घंटा तक, पौना घंटा से लेके पैंतालीस मिनट से लेके सिक्सटी मिनट तक हमने कढ़ी अपनी ऐसी गैस पे रिझानी है। पंद्रह मिनट तो हमें स्टार्टिंग में लगते हैं जब तक उबाल आता है। उसके बाद पौना घंटा मतलब फोर्टी फाइव मिनट्स हमने सिम पे गैस पे रिझानी है उसको। तो कढ़ी जो है हमारी बिल्कुल गाँव जैसी, जैसे गाँव में खाते हैं ना हम टेस्टी, वैसी बनेगी हमारी सिम पे। सिम गैस पे बनानी है हमने। तो तकरीबन ये सारा प्रोसेस करते करते हमें एक घंटे में हमारी कढ़ी तैयार हो जाती है पकौड़ों के साथ। और साथ में अप, हम अपने चावल वगैरह भी एक साइड पे बना सकते हैं। तो एक घंटे में मतलब हमारा प्रॉपर लंच तैयार हो जाता है। तो पकौड़े तकरीबन हमारे सिक चुके हैं। एक साइड से पलट के हमने दूसरी साइड से भी इसको पलट दिया है। तो तैयार पकौड़े हम निकाल लेंगे। इसको प्लेट में निकाल के एक साइड पे रख लेंगे। ऐसे ही हम अपनी दूसरी शिफ्ट भी डाल देंगे। ये देखिए पकौड़े कितने सॉफ्ट बने हैं। ये देखिए, बिल्कुल भी वो नहीं है कि मतलब ज़्यादा हार्ड नहीं बने हैं, सॉफ्ट सॉफ्ट बने हैं। तो ये कढ़ी तकरीबन हमारी अब एक घंटा हो गया है इसको बनने के आसपास ही है, बस बन चुकी है तकरीबन। पहले हमारा ये ऊपर तक कुकर था, देखिए हाफ रह गया तो इतना ये हमारा कम हो जाएगा कढ़ी। उबलते उबलते थोड़ी सी घट जाती है ये, गाढ़ी गाढ़ी हो गई है देखिए। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे। तो जो पकौड़े हमारे बन के तैयार हुए मैंने इसमें डाल दिए कढ़ी में। इसी में डाल के हम इसको तकरीबन पाँच दस मिनट के लिए रखेंगे ताकि सॉफ्ट कढ़ी में घुल जाएंगे वो। ये मैंने इसमें कटोरी में डाल दी है कढ़ी। तो इसको चावलों के साथ सर्व कर रहे हैं हम। साथ में हरी मिर्च, आप चाहे तो चा, कढ़ी चावल खा सकते हैं, कढ़ी के साथ रोटी भी खा सकते हैं। तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लाजवाब होती है कढ़ी चावल हमारा पकौड़ों के साथ। यह पंजाबी डिश है, पंजाब में तो इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। जब कढ़ी चावल बनते हैं तो लोग दूर दूर से भाग के आते हैं कि आज कढ़ी चावल बनी है। वेरी गुड, thank you. अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ anita ki rasoi को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय Bharat. Thank you very much.